दोस्तों, मेरे पास काफ़ी दिन से रिक्वेस्ट आ रहा था कि हम लोग जो Universal Motherboard किसी भी ब्रांडेड कंपनी टीवी के अंदर डालता हूँ तो उस समय जो रिमोट होता है वो हम कैसे वर्क कराएँ। जैसे कि आप देख सकते हो मेरे पास एक LG टीवी का ओरिजिनल रिमोट है। अगर मान लीजिए ये है हमारे पास एक 24 इंच टीवी का कॉम्बो Motherboard. इस Motherboard को अगर हम किसी सोनी या LG कंपनी के अंदर डालना है तो उस टीवी का रिमोट को किस तरीके से हम इस Motherboard के अंदर वर्क कराएंगे, इसके ऊपर एक video बनाएं। तो अगर आप जानना चाहते हो कि किस प्रकार से इस तरीके का जो Universal Motherboard है उसके अंदर किसी भी ब्रांडेड कंपनी का रिमोट को वर्क किया जाता है, तो इस video के नीचे जो रेड बटन दिख रहा होगा उसको प्रेस करके रखिएगा। उसके साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा, क्योंकि मैं अगला video जब भी डालूंगा आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएंगे। तो देखिए दोस्तों, हमारे पास बहुत सारे अलग अलग कंपनी का और अलग अलग नंबर का जो है Universal Motherboard मार्केट से देखने को मिल जाती है। जैसे कि ये हमारे 24 इंच टीवी के लिए Universal Motherboard है, जिसका नंबर आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है V S T P fifty three U fifty two point two. और अगर आप इस बोर्ड को परचेस करना चाहते हो तो हमारे वेबसाइट से परचेस कर सकते हो, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। और उसके बाद ये देख सकते हो 32 इंच टीवी के लिए जो एंड्रॉयड Motherboard है, ये भी आप रिमोट को वर्क करा सकते हो किसी भी टीवी का कंपनी का रिमोट। उसके बाद हमारे यहाँ पे देख सकते हो, अगर आपके पास छोटा टीवी है और ये देख सकते हो एक बहुत ही पॉपुलर Universal Motherboard है जिसका नंबर है V S T fifty six U eleven point two, जो कि अभी इस टीवी के अंदर लगा हुआ है। लेकिन सभी बोर्ड के अंदर किसी भी कंपनी का रिमोट को वर्क कराने का जो भी प्रोसेस होंगे वो सारे बोर्ड के अंदर सेम ही होंगे। सिर्फ और सिर्फ आपको ये देखना होगा कि आपके Motherboard है वो लेटेस्ट वर्जन वाला होना चाहिए। मैंने एक video बना के रखा हूँ कि ten important information about universal LED TV motherboard. आपने वो video नहीं देखा है तो जाके देख लीजिएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। तो देखिए अभी जो इस टीवी के अंदर जो Motherboard लगा हुआ है वो यू इलेवन पॉइंट टू लगा हुआ है और इस रिमोट के जरिए ये काम करेगा। तो देखिए आपके सामने ही मैं इस रिमोट को प्रेस कर रहा हूँ। ये यहाँ पे देख सकते हो पावर बटन है, तो मैं इस पावर बटन को प्रेस कर रहा हूँ। देखिए ये शट डाउन हो गया, यानी कि स्टैंड बाई पे चला गया है। और यहाँ पे आपको रेड इंडिकेटर भी दिख रहा होगा जो कि स्टैंड बाई मोड पे है। तो अभी मैं इसको स्टैंड बाई से रिलीज कर रहे जा रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पे ये देख सकते हो रेड इंडिकेटर जल रहा है, आपको लाइट के वजह से नहीं दिख रहा होगा। तो देखिए मैं यहाँ पे इसको प्रेस कर रहा हूँ, देखिए जैसे प्रेस किया ये रेड से ग्रीन हो गया और हमारा डिस्प्ले पे भी जो स्टैंड बाई का रिलीज है वो हो जाएंगे। और उसके बाद मैं आपको मेनू प्रेस करके दिखाता हूँ इनपुट। तो देखिए मैंने इनपुट प्रेस किया, यहाँ पे देखिए डिस्प्ले पे सभी जो इन्फॉर्मेशन है वो हमें देखने को मिल रहा है। उसके बाद मैं वॉल्यूम वॉल्यूम को इंक्रीज़ कर रहा हूँ, देखिए वॉल्यूम भी बढ़ रहा है। उसके बाद चैनल को चेंज कर रहा हूँ, देखिए चैनल भी चेंज हो रहा है। देखिए मैंने दो प्रेस किया तो दो हो गया। और उसके बाद मैं H D M I mode पे किया तो देखिए डायरेक्ट यहाँ पे एच डी एम आई मोड आ गया है। तो अब बारी आते हैं कि हम किस तरीके से इस LG टीवी को सेटअप कराएंगे। सबसे पहले तो मैं बैटरी डाल देता हूँ, यानी कि सेल जो है बैटरी सेल इस टीवी रिमोट के अंदर डाल दिया हूँ। और अब आपको क्या करना है, तो ये जो आप फ्रंट पैनल देख रहे होंगे जहाँ पे आपको सात या आठ जो स्विच है वो दिखेगा। उसके बाद जो पावर बटन होगा उस पावर बटन के पास में जो स्विच होगा उसको आपको प्रेस करना होगा। तो आपको कैसे पता चलेगा कि कौन सा पावर बटन है, तो आपको एक एक करके प्रेस करके देखना होगा। तो मैं यहाँ पे प्रेस किया तो देखिए ये जो हमारा बटन है ये हमारा पावर बटन है। तो मैं इसको स्टैंड बाय से रिलीज कर देता हूँ। यहाँ पे देखिए मैंने इसको स्टैंड बाय से रिलीज कर दिया। अभी हमें डिस्प्ले आने दीजिए। उसके बाद उसके बगल में जो स्विच रहेगा उसको आपको एक बार प्रेस करना होगा और आपका रिमोट के ज़रिए देखना होगा कि ये वर्क कर रहा है कि नहीं। देखिए अभी ये वर्क नहीं कर रहा है क्योंकि मैं वॉल्यूम आपका यहाँ पे देख सकते हो स्विच को प्रेस कर रहा हूँ फिर भी ये नहीं हो रहा है। तो आपको क्या करना होगा, फिर से फिर से एक बार दबाना है। देखिए फिर भी हमारा रिमोट काम नहीं कर रहा है, तो फिर आप एक बार दबाना है, फिर इस तरीके से करना है। देखिए अभी जो हमारा LG टीवी का रिमोट है वो काम करना स्टार्ट हो चुका है। आप यहाँ पे वॉल्यूम दिख रहा होंगे। तो देखिए आप LG टीवी के रिमोट के अंदर मैं इनपुट को प्रेस कर रहा हूँ। देखिए इनपुट के अंदर सभी जो ऑप्शन है आपको देखने को मिल रहा है। देखिए मैं आपके सामने ही प्रेस कर रहा हूँ। यहाँ पे देखिए, देखिए काम कर रहा है। एक बार मैं आपको चैनल को चेंज करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, तो यहाँ पे तीन मैंने प्रेस किया तो सभी जो है इनपुट यहाँ पे तीन नॉट अवेलेबल दिखा रहा है। तो हम देख सकते हो सभी जो है वो काम कर रहे हैं। तो एक बार मैं इसको स्टैंड बाय से स्टैंड बाय मोड पे लेके चलता हूँ। यहाँ पे जो रेड बटन दिख रहा होगा इसको मैं प्रेस किया, देखिए हमारा टीवी जो है रिमोट स्टैंड बाय पे चला गया है। इसका मतलब है कि हमारा जो ये LG वाला रिमोट है वो बिल्कुल सही से काम कर रहा है। और अब बारी आते हैं कि दूसरा जो रिमोट है, तो दोस्तों अब हमारे पास एक COSCO टीवी का एक रिमोट है। तो इस रिमोट के ज़रिए हम अब इसको ट्राई करके देखेंगे कि ये काम करता है कि नहीं। सबसे पहले तो हम इसके अंदर जो सेल है, बैटरी सेल है, वो उसको डाल देंगे यहाँ पे। और दोस्तों आपको एक बात ध्यान में रखना होगा कि आपका जो रिमोट है वो ठीक होना चाहिए, नहीं तो ये काम नहीं करेगा और आपको पता नहीं चलेगा कि आपका जो रिमोट है वो काम क्यों नहीं कर रहा है। काफ़ी बार ऐसा हुआ है कि आपका रिमोट ही ख़राब है, उसके बाद आप बहुत सारे लोग ट्राई करने जा रहा है तो वो काम नहीं कर रहा है। उसके बाद मेरे पास वो मैसेजेस करता है कि हमारा रिमोट जो है वो काम नहीं करता है। तो आपको सबसे पहले चेक कर लेना होगा कि आपका रिमोट काम कर रहा है कि नहीं। जैसे कि देख सकते हो ये हमारा रिमोट बिल्कुल काम कर रहा है। तो चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे वॉल्यूम प्रेस कर रहा हूँ, यहाँ पे देखिए वॉल्यूम को प्रेस कर रहा हूँ, लेकिन हमें डिस्प्ले पे कुछ भी नहीं दिखा रहा है। तो सेम उसी प्रोसेस के जरिए हम जो पावर पावर बटन के जो पास वाला स्विच है उसको हम प्रेस करेंगे एक बार और देखेंगे एक एक करके, फिर से दबाएंगे, फिर से हम वॉल्यूम को प्रेस करेंगे। तो इस तरीके से हम दबाएंगे और देख सकते हो हम अब यहाँ पे वॉल्यूम का जो हम इंक्रीज हो रहा है ये आ गया है, यानी कि हमारा जो रिमोट है वो काम करना स्टार्ट हो चुका है। तो अब मैं इसके अंदर जो इनपुट बटन है इसको भी प्रेस करके दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए इनपुट बटन आ चुका है और मैं इसको ए बी मोड पे लेके चलता हूँ। यहाँ पे ये भी मोड, ये देखिए अभी ए बी मोड पे आ चुका है, यहाँ पे ऑडियो वीडियो मोड पे आ चुका है। और फिर से एक बार मैं वॉल्यूम को इंक्रीज़ कर रहा हूँ, डिक्रीज़ कर रहा हूँ, देखिए बिल्कुल सही सलामत काम कर रहा है।
तो फिर से मैं इसको स्टैंड बाई मोड पे लेके चलता हूँ यहाँ पे इस कॉस्को रिमोट के ज़रिए। तो यहाँ पे मैं इसको दबा रहा हूँ, देखिए यहाँ पे मैंने प्रेस किया और हमारा जो रिमोट के ज़रिए ये हमारा स्टैंड बाई मोड पे चला गया। तो गाइस इस प्रकार से आप अपने यूनिवर्सल मदरबोर्ड के अंदर कोई भी रिमोट को वर्क करा सकते हो। चाहे आपके पास ये वाला 24 इंच कॉम्बो मदरबोर्ड है, इसके अंदर भी आप कोई भी रिमोट को काम करा सकते हो। उसके अलावा आपके पास ये वाला एंड्रॉयड मदरबोर्ड है, इसके अंदर भी आप काम करा सकते हो। या आपके पास कोई भी अपग्रेडेड वाला यूनिवर्सल मदरबोर्ड है, उसके अंदर भी काम करा सकते हो। और अगर आपको रेजुलेशन वाला कोड चाहिए कि किस तरीके से रेजुलेशन सेट करने के लिए हमें कौन-कौन सा जो बटन है वो प्रेस करना होगा, कौन-कौन सा जो नंबर है वो प्रेस करना होगा, आप जानना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में एक हमारे वेबसाइट का लिंक दिया हूँ, उस लिंक पे जाके आप सारे डिटेल्स में जानकारी ले सकते हो कि हमें कौन-कौन सा बटन को प्रेस करना होगा कोई भी रेजुलेशन मैच कराने के लिए यूनिवर्सल मदरबोर्ड के अंदर। आई थिंक दोस्तों आपको पता चल गया होगा कि किस तरीके से एक यूनिवर्सल मदरबोर्ड के अंदर कोई भी कंपनी का रिमोट को किस तरीके से वर्क कराया जाता है। तो अगर आपको इस video को अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिए और कम से कम इस video को आपने सारे टेक्नीशियन दोस्तों के साथ और सारे जो आपने टेक्नीशियन ग्रुप से उन ग्रुप्स के अंदर भी शेयर कीजिए, ताकि उन लोगों को भी पता चले कि किस तरीके से आप किसी भी रिमोट को अपने यूनिवर्सल मदरबोर्ड के अंदर वर्क करा सकते हो। थैंक यू गाइस, हम फिर मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।